दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज क्लिक के कार्यक्रम Aaj ki baat में आपका स्वागत है। Aaj ki baat की एक खास पेशकश। दोस्तों, हम आपसे पूछें कि अगर कोई सन्यासी जिसने वेदों को पढ़ा हो, जिसने उपनिषदों को पढ़ा हो, जिसने पुराणों को भी देखा हो और जिसने सिर्फ ब्राह्मण धर्म के जो ग्रंथ हैं उन्हें ही नहीं, बुद्धिज्म को और इस्लाम को, दुनिया के तमाम धर्मों को, जिसने उनके ग्रंथों को, उनके महापुरुषों के, उनके तमाम बड़े जो प्रतिनिधि हैं उन सबको पढ़ा हो ठीक से, और वो व्यक्ति, वह सन्यासी अगर ये कहे कि समाज में और राजनीति में, राजकाज चलाने में और समाज के संचालन में धर्म की कोई भूमिका नहीं होनी चाहिए, धर्म केवल अगर कोई चाहे तो धारण कर ले, यानी उसको माने, और अगर न मानना चाहे तो ये उसकी आजादी। अगर कोई सन्यासी ये कहे कि जो कहते हैं कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, ये फालतू बात है। दुनिया भर में मजहबों ने, दुनिया भर में धर्मों ने नफरत, टकराव और संघर्ष का एक बहुत ही अंधेरा बुना है। अगर कोई सन्यासी ये कहे कि जितनी क्षति धर्मों ने पहुंचाई है मनुष्यता की, उतनी बहुत कम चीजों ने पहुंचाई है, तो आप क्या कहेंगे? लेकिन दोस्तों, हम आज एक ऐसे सन्यासी को याद कर रहे हैं क्योंकि 9 अप्रैल यानी अब से कुछ ही घंटे बाद उनकी जयंती है। अब से 128 साल पहले राहुल सांकृत्यायन का जन्म 9 अप्रैल 1893 को हुआ था, आजमगढ़ के पंदहा गांव में। वो पैतृक घर कनैला था, लेकिन वो नाना के घर उनकी पैदाइश हुई थी और उनका निधन 14 अप्रैल 1963 को हुआ, वह भी अप्रैल महीने में ही।
तो हम राहुल सांकृत्यायन को इसलिए याद कर रहे हैं कि उनकी जयंती है और आज की तारीख में वो बेहद प्रासंगिक भी है। हम आज के इस संक्षिप्त शो में सिर्फ उनके तीन पहलुओं पर बात करेंगे, क्योंकि राहुल सांकृत्यायन पर अगर हम बात करना शुरू करें तो शायद बहुत लंबी होगी बात और वो खत्म भी नहीं होगी जल्दी, और सारी बातें समेटी भी नहीं जा सकेंगी। जिस व्यक्ति ने अपने जीवन में तकरीबन 120 से ज्यादा किताबें लिखी हों, 120 से ज्यादा, इनमें मौलिक, अनुवाद और संपादन शब्द शामिल हैं, जिसने सैकड़ों लेख टिप्पणियां लिखी हों, जिसने तिब्बत से न जाने कितनी महत्वपूर्ण सामग्री भारत लाई हो, उस व्यक्ति के बारे में कुछ मिनटों में कैसे समेटा जा सकता है। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि हम न्याय करें या हम अपनी पूरी जितनी क्षमता है उससे तीन पहलुओं पर केवल केंद्रित करें। पहला पहलू है धर्म के बारे में राहुल सांकृत्यायन, क्योंकि आज हमारे देश में धर्म को लेकर, खासकर राजनीति और धर्म के घालमेल को लेकर तूफान सा मचा हुआ है। बहुत सारे लोगों का कहना है, खासकर सियासत में, कि हिंदुत्व का जो धर्म है, यानी हिंदुत्व जब राष्ट्र बन जाएगा, हिंदू राष्ट्र जब बन जाएगा तो भारत परम वैभव की तरफ चला जाएगा, यानी सुख समृद्धि की नदियां बहेंगी। और दूसरे लोग ऐसे हैं समाज में जो कहते हैं कि धर्म और राज्य को बिल्कुल अलग होना चाहिए। क्या कहते हैं राहुल सांकृत्यायन? दोस्तों, मैं राहुल सांकृत्यायन को सीधे उनको मैं कोट करना चाहूंगा। और राहुल सांकृत्यायन की एक बहुत मशहूर पंक्ति मुझे याद आ रही है जो उन्होंने कहा था कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, इस सफेद झूठ का क्या कहना। अगर मजहब बैर नहीं सिखाता तो इतनी सारी लड़ाइयां हजार बरस से अपने मुल्क में क्यों हैं? ये पागलपन क्यों है? असल बात है कि मजहब सिखाता ही है आपस में बैर। हिंदुस्तानियों की एकता मजहबों के मेल पर नहीं बल्कि उनकी चिताओं पर होगी। अब ये राहुल सांकृत्यायन का कहना है। और हमारा ये कहना है कि वो जिस धर्म की पैरवी करते हैं वो मनुष्यता का धर्म है, वो मानवीय धर्म है, वो बुद्धिज्म की तरफ गए। और यही कारण है दोस्तों कि हमारे देश में जो बहुत सारे वेद को जानने वाले, बहुत सारे अपने को वेदांती कहने वाले, बहुत सारे अपने को महापंडित पंडित कहने वाले, इस महापंडित को अपना नहीं मानते। क्यों? क्योंकि वो उनको खारिज करता है। वो कहता है कि tumhare dharm ki shay हो, यानी तुम्हारे धर्म की क्षय, एक किताब उनकी है धर्म की क्षय, तो उन्होंने कहा कि ऐसे धर्म की क्षय होनी चाहिए, खत्म उसको होना चाहिए जो मनुष्यता और मनुष्यता के बीच में बैर बढ़ाता है। आज दोस्तों राहुल सांकृत्यायन होते तो न जाने उनकी जगह कहां होती, समाज में किधर उनको रखा जाता, उनको फ्री में फ्री छोड़ा जाता या कहीं जेल में रखा जाता। लेकिन राहुल सांकृत्यायन आज बेहद रिलेवेंट है। विवेकानंद की तरह वह भी ये बात कहते हैं कि धर्म और धर्मों ने जो हिंसा फैलाई है उस पर मनुष्यता का सिर जो है शर्म से झुक जाता है। लेकिन बहुत सारे लोगों ने विवेकानंद को तो अपना लिया, लेकिन राहुल से वो डरते हैं, राहुल से वो भागते हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने पूरी तरह उस हिंदुत्ववादी धारा का एक तरह से उसको खारिज किया। उन्होंने हर धर्म के पोंगा पंडितों को और हर धर्म के जो पाखंडी थे उनको खारिज किया। और दिलचस्प बात है कि सन्यासी रहते हुए उन्होंने अपने जीवन की पहली जो किताब, पहला जो लेख लिखा था वो मेरठ के एक अखबार भास्कर में छपा था। उस समय एक भास्कर नाम का अखबार भी छपता था मेरठ से, और वो ढोंगी साधुओं सन्यासियों के खिलाफ था। आज उस लेख को पढ़ना कितना दिलचस्प होगा, आप जरूर खोज कर पढ़िए दोस्तों। और दूसरी बात जो मैं कहूंगा बिल्कुल धर्म वाले पहलू पर बिल्कुल आखिर में, कि लगभग यही बात डॉक्टर BR Ambedkar, वो भी बुद्धिज्म की तरफ गए, उन्होंने कहा कि हिंदू राष्ट्र इस देश के लिए बड़ा खतरा होगा। हिंदू कुछ भी कहें पर हिंदुत्व स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे के लिए खतरा है। ये अंबेडकर ने अपने वांग्मय यानी कलेक्टेड वर्क्स जो भारत सरकार ने छापा है उसके 15वें खंड के पृष्ठ 365 पर कहा है। तो अंबेडकर और राहुल यहां एक तरह की भाषा बोलते हैं। और दूसरी बात जो दोस्तों, किसान और राहुल, मैं इस विषय पर जरूर बात करूंगा आज। क्यों? क्योंकि kisan andolan के मौजूदा दौर में भारत के जितने बड़े बुद्धिजीवी हैं उसमें राहुल सांकृत्यायन से ज्यादा रिलेवेंट शायद ही कोई हो। हमारी विरासत का वो एक महान ऐसा आदमकद चेहरा है राहुल, जो किसानों का न केवल अनुयायी, न केवल उनका पैरोकार, बल्कि उनका नेता भी रहा। आप कल्पना कर सकते हैं कि 122-23 किताबें लिखने वाला व्यक्ति वो आंदोलन का हिस्सेदार हो, और हिस्सेदार ही न हो, उनके लिए मर कटने को तैयार हो। 1939 में बिहार के अमवारी में उन पर पुलिस ने और वहां के जमींदारों ने, यानी ब्रिटिश हुकूमत और प्रदेश में प्रांतीय सरकार कांग्रेस की अगुवाई की थी, उस दौर में उन पर लाठियां बरसी थीं और उनका सर लहूलुहान हो गया था। 1940 में उनको बिहार प्रांतीय किसान सभा का जनरल सेक्रेटरी चुना गया, अध्यक्ष या जनरल सेक्रेटरी।
kisan andolan की अखिल भारतीय कमेटी जो थी उसमें भी उनको पदाधिकारी बनाने की पेशकश की गई, लेकिन वो रास्ते में जाते हुए, दक्षिण भारत में कहीं वो सम्मेलन हो रहा था, रास्ते में गिरफ्तार कर लिए गए। आज अगर राहुल होते तो वो sindhu border पर होते, tikri border पर होते, gazipur border पर होते, या आंदोलनकारियों का साथ देते हुए गिरफ्तार कर लिए गए होते। राहुल ने किसानों के बारे में तब क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि किसान का मतलब यह कि जो लोग जोतते हैं जमीन वो उसके मालिक हों। उन्होंने बकाश्त आंदोलन से लेकर जितने बिहार में उस समय आंदोलन हुए सब में शिरकत की, यहां तक कि दूसरे प्रदेशों में भी। और जो जमीन पर बोए जोते वही जमीन का मालिक होवे, इस तरह के नारे को उन्होंने सबसे पहले अपनी भाषा में पेश किया था। राहुल सांकृत्यायन ने उस वक्त, उस दौर में जो छोटे किसान थे उनकी आवाज बुलंद की थी, मझोले किसानों की पीड़ा को, उनके दर्द को सत्ता के गलियारे में ले जाने की कोशिश की थी। तो एक ऐसा महान बुद्धिजीवी, एक ऐसा महान दार्शनिक, एक ऐसा महान विचारक जो सिर्फ किसानों की शब्दों में या लेखों में केवल उनकी तरफदारी न करता हो, बल्कि साथ खड़ा होकर लाठी खाने को भी तैयार रहता हो, ये थे राहुल सांकृत्यायन। और तीसरा जो पहलू दोस्तों मैं बताना चाहूंगा महापंडित कहे जाने वाले राहुल सांकृत्यायन के बारे में कि पब्लिक एक इंटेलेक्चुअल के रूप में उनकी क्या भूमिका थी। लोक बुद्धिजीवी, ये जो शब्द है पब्लिक इंटेलेक्चुअल, ये जो शब्द है अगर इसको सही रूप में कोई प्रतिबिंबित करता है हमारे खासकर निकट अतीत में, तो वो गणेश शंकर विद्यार्थी, प्रेमचंद और राहुल सांकृत्यायन जैसे महान लोग करते हैं। और ये केवल वे लोग नहीं हैं जो सिर्फ शब्दों से खेलते हैं, बल्कि वो शब्द और कर्म की एकता के महान प्रतीक बनते हैं। जो लोग जिनके शब्दों में और जिनके कर्म में कोई भेद नहीं है, असल कहानी लोक बुद्धिजीवी की वो लिखते हैं। और राहुल सांकृत्यायन ने एक लोक बुद्धिजीवी के रूप में कितनी बड़ी बात की, इसकी कोई कल्पना नहीं कर सकता। हिंदी बोले जाने वाले सूबों में पहली पीढ़ी से के लोग जो प्रगतिशील विचारों और ऐसी विचारधाराओं, ऐसी दार्शनिक जो धाराएं थी उनसे वाकिफ हुए, यहां तक कि वेद, पुराण, उपनिषद, बुद्धिज्म, और तमाम तरह के धर्मों और तमाम तरह की विचारधाराओं के बारे में न्यूनतम यानी पहली जानकारी जब मिली लोगों को, वो राहुल सांकृत्यायन की किताबें पढ़कर मिली। वोल्गा से गंगा, मानव समाज, दुनिया भागो नहीं दुनिया को बदलो, तमाम इस तरह की किताबें उन पढ़ करके हमारे क्षेत्र में, खासकर हिंदी क्षेत्र में लोगों ने एक ककहरा सीखा कि प्रगतिशील विचारों का ककहरा क्या है। उन्होंने उस दकियानुसी संकीर्ण पोंगा पंडित जो पोंगा पंडितों ने सिखाया था कि धर्म ये है, ईश्वर ये है, दुनिया ये है, उसको उन्होंने वैज्ञानिक तरीके से खारिज किया और सच में वो पोंगा पंडितों के जवाब में महापंडित बने, योद्धा महापंडित बने। तो दोस्तों, ये एक विद्वान योद्धा महापंडित की कहानी जो मैं आपके सामने पेश करना चाहता था। और दूसरी बात कि आपको याद होगा, उन्होंने 22वीं सदी एक किताब लिखी और 22वीं सदी में उन्होंने भविष्य में कैसी होगी दुनिया, इसकी एक बेहतरीन, एक खूबसूरत यूटोपिया पेश किया। जॉर्ज ऑरवेल की 1984 को लेकर इस वक्त भी, आज भी वो बहुत किताब रिलेवेंट मानी जा रही है, क्योंकि दुनिया आज जिस दौर से गुजर रही है उसमें उस किताब को याद किया जा रहा है। लेकिन 22वीं सदी के बारे में जो राहुल सांकृत्यायन ने कल्पना की है, काश वो किताब अंग्रेजी में भी होती तो बहुत सारे दुनिया के देशों में, समाजों में पढ़ी जाती और चर्चा होती। लेकिन उस किताब में उन्होंने दुनिया की एक खूबसूरत तस्वीर खींची है और उन्होंने जो बुरे दिन थे उन बुरे दिनों से कैसे अलग होगी दुनिया, इसकी भी कहानी पेश की है। मुझे लगता है कि वह भी एक हमारे लिए एक आस्था, एक आशा, एक विश्वास का एक बहुत बड़ा दस्तावेज है। तो दोस्तों, आज इन्हीं शब्दों के साथ मैं राहुल सांकृत्यायन को उनकी जयंती के अवसर पर अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं, सलाम करता हूं और साथ में यह भी आपके समक्ष ये पेश करता हूं कि निश्चित रूप से धर्म के बारे में, समाज के बारे में और बौद्धिक जो विमर्श आज का है, kisan andolan जो है, लोक बुद्धिजीवी की जो भूमिका है, इन विषयों पर जानने के लिए आप राहुल सांकृत्यायन की किताबें जरूर पढ़ें, समझें और उनकी तरह कर्म करने की कोशिश करें। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।